इस वीडियो में हम लोग डिस्कस करेंगे कि Ram Mandir का स्थापना कब हुआ था और इसके लिए क्या क्या पापड़ बेलने पड़े थे, ये सब पूरा डिस्कशन होगा कि Ram Mandir के बारे में। हम लोग अभी देख रहे हैं कि Ram Mandir कैसा है। Ram Mandir का ये है फ्रंट एलिवेशन और ये है side elevation, left side elevation. अंदर में दिखने वाला जो Ram Mandir का जैसे दिखेगा, इंजीनियरिंग ड्राइंग ऐसे किया हुआ है। और साइड एलिवेशन हम लोग देख सकते हैं कि ये Ram Mandir का साइड एलिवेशन है। हम लोग अगर बात करें कि Ram Mandir का History क्या है, according to the local Hindu belief the site of the now demolished Babri Mosque in Ayodhya is the exact birth place of Rama. अर्थात इसका मतलब है कि राम का यहाँ पे जन्मस्थल है, Uttar pradesh का Ayodhya में ये जगह था कि राम का जन्मस्थल। तो यहाँ पे फिफ्टीन ट्वेंटी एट और ट्वेंटी नाइन के अंदर मीर बाकी ने यहाँ पे एक बारबी मस्क्यू खड़ा कर दिया था। तो इसको बाद में तोड़ा गया, सिक्स दिसंबर नाइनटीन ट्वेंटी टू में तोड़ा गया था। एक हिंदू पॉलिटिकल रैली के वक्त सिक्स दिसंबर नाइन्टी टू में इसको तोड़ा गया था और इसके बारे में केस दर्ज हुआ तीस सितंबर दो हज़ार दस में। ये टोटल लैंड था हम लोग का two point seven seven एकड़ अर्थात one point one two hectare of land. तो इस जगह पे टोटल लैंड को थ्री पार्ट में डिवाइड किया गया। थ्री जज बेंच ने इसको तीन पार्ट में डिवाइड कर दिया। एक पार्ट दिया राम लल्ला और infant Rama represented by the Hindu Mahasabha, और एक पार्ट दिया गया एक सुन्नी वक्फ बोर्ड, और तीसरा पार्ट दिया गया निर्मोही अख्तर। वहाँ पे जज लोग नहीं चाहते कि एक टेम्पल को डेमोलिश करके ये दूसरे Ram Mandir बनाया जाए, इसीलिए वो लोग ऐसा डिसीजन दिया। उसके बाद ये केस गया आप लोगों का सुप्रीम कोर्ट के अंदर। सुप्रीम कोर्ट के जाने के बाद
सुप्रीम कोर्ट में फाइव जज मिलके अगस्त टू अक्टूबर दो हज़ार नौ तक ये केस चला। उसके बाद जो केस हुआ वो हुआ ऐतिहासिक था History में, इंडियन History में। Nine November nine November two thousand nine में Supreme Court headed by Chief Justice Ranjan Gogoi उसने अनाउंस किया कि ये जो वर्डिक्ट था इसको सॉल्व किया गया। और ये था कि गवर्नमेंट ऑलरेडी ये टैक्स पे कर रहा था इस लैंड के ऊपर, इसीलिए ये लैंड पूरा जा रहा था कि गवर्नमेंट के पास। तो यहाँ पे और एक बात हुआ कि ये जो लैंड था टैक्स रिकॉर्ड के अनुसार ये लैंड चला गया पूरा गवर्नमेंट के पास। और ये यहाँ पे और एक चीज़ हुआ था कि फाइव एकड़ लैंड दूसरे जगह पे सुन्नी वक्फ बोर्ड को मॉस्क्यू बनाने के लिए भी दिया गया था। और फिफ्थ फरवरी टू थाउजेंड ट्वेंटी में Government of India made the announcement for the trust named as Shri Ram Janmabhoomi Teerth Kshetra. यहाँ पे जो लोग अभी अर्थात fifth February two thousand twenty Government of India ने यहाँ पे Ram Mandir बनाने का निर्णय ले लिया। और ये गया आपका श्री राम जन्मभूमि तीर्थ क्षेत्र एक ट्रस्ट है, उस उन लोगों के अंदर चला गया। उन लोग यहाँ पे Ram Mandir निर्माण करेगा। और फिफ्थ अगस्त टू थाउजेंड ट्वेंटी में अर्थात आज के दिन ram Mandir का निर्माण कार्य अर्थात Bhoomi Pujan start हो गया।